वेल्कम बाक टू माई चैनल आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे सेफ होंगे और हेल्दी होंगे बापस से आगई हूं एक नए वीडियो के साथ आज मैं आपके साथ अच्छे अच्छे आउट्पिट सेयर करने वाले हूँ परसनली सारे ही मेरे फैबरेट है आप पहनों तो आपको इरिटेशन ना हो इरिटेट ना हो और मैं प्रसनली एक एक आउटफिट को जाकर कि रिव्यूस चेक करती हूं जो मुझे पसंद आता इसलिए वहाँ टाइम लेती हूं आपने वीडियो आप तक पहुचाने में में एक एक आउटफिट के लिए रि सबसे पहले बतावना चाहोंगी कि मेरी हाइट 5.5 और मुझे सारे ही ब्रैंड में मैं एल साइस के कपरे पहनती हूं जो कोई भी मेरे चैनल पे नए हो सो प्लीज उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर ले क्योंकि आपको एक ला पिंक मिल जाएका, औरेंज मिल जाएका, बहुत ही प्यारा लग रहा है और चेक्स है तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं चैक्स में कुछ इस तरीके के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कुर्ते भी हमारे वाडरोब में होने चाहिए इस तरीकी के आउटफिट ना अच्छा लगता है और ब्रैंड ये एम वाई एक से है या अमजाओन बेसिक का यह जो ओन ब्रैंड उससे है एं फैबरिक कोटेन है बढ़िया बाला कोटेन है थोड़ा सा खादी टेक्श्चिर आपको मिल जाएगा प्रौपर खादी तो नहीं है वर था थोड़ा texture जो है ना स्राबरी का खा दी जैसा है आपको नीर से थोड़ी ही नीचे यह कुर्ती मिलेगी यह बहुत लंबा कुर्ता नहीं है straight fitted कुर्ता है so side से आपको एक slit भी provide करवाई जा रहे ही है इस तरीके की basic कुर्ता है बड़ बहुत ही प्यारा है नेक लाइन के अगर हम बात करते हैं तो boat neck मिल रहा है चोटा सा round neck है बहुत ही चोटा सा so बहुत ही प्यारा है इसका neck line भी बिल्कुल basic है बस इसके slips पे थोड़ा सा उन्होंने इस तरीके का pattern रखा है bell slips और यहां पे उन्होंने एक यहां पे thread work भी है जो कि बहुत ही सुन्दर लग रहा है brown thread के साथ उन्होंने यहां पे उसकी highlighting की हुई है bell sleeves skull fashion में है बहुत ही प्यारा सा यह आपको कुर्टा मिलने वाला है all over कुर्टे पे यही प्रेंट मिल जाएगा चेक्स का प्रेंट मिलने वाला है so amazing है कुर्टे की range बगेरा काफी अच्छी है फैबरी काफी अच्छा है अगर आप डेली के लिए भी कुछ सर्च कर रहे हो ना तो I think कि best option होने वाला है क्योंकि pocket friendly है less cotton fabric है color काफी सुन्दर है और ना बहुत ही stylist भी लगेगा थोरा simple outfit इसके साथ होरी से twist होती है उस तरीके के outfit हमेशा ही काफी stylist लगते है so next outfit के तरफ चलते हैं next outfit भी बहुत ही सुन्दर सा color है mehndi green color है बहुत ही प्यारा लगता इस तरीके के color यह इस brand से मैं आपको तीन चार बार इसके outfit दिखा चुकी हूँ इसका मैंने इससे पहले एक I think pink and grey का भी combination मैं आपको दिखाया था जो की बहुत ही ज़्यादा लोगों को पसंद आया था वापस से मैं next और उसके दूसरे colors लेकर के आई हूँ काफी ज़्यादा यह लोगों को पसंद आया इसका print इसका fabric और इसका color combination है so मैं again लेकर के आई हूँ बहुत ही प्यारा इस पे आपको इस तरीकी का प्रेंट मिल जाएगा मुझे इस तरीकी के आपनीक प्रेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं और काफी pretty भी लगता है फैबरिक के अगर हम बात करें तो cotton है cotton का जो cotton fabric जो है थोड़ा सा thin side पे है बट fabric काफी बढ़िया उन्होंने इस्तेमाल किया है काफी comfortable fabric उन्होंने रखा है neckline आपको round मिल जाएगा साथ पे गोटा पटी work मिलेगा आपको दिख रहा होगा neckline पे किस तरीके से अच्छा खासा यहाँ पे गोटा पटी से इस तरीके का work किया गया है आजकल गोटा पटी बहुत in में भी है तो या slips के अगर हम बात करते हैं तो 3-4 slips मिल जाएगा again slips पर भी उन्होंने यहाँ पे गोटा पटी से उसकी detailing करके रखी हुई है जो की अच्छा लग रहा है कुर्ते के वेस्ट लाइन पर आपको दोनों ही साइट पे इस तरीके के ना hang tassels मिल जाएंगे जो की इस तरीके के बने हुए हैं लटकंस बहुत ही प्रिटी लग रहा है silver and white color के यहाँ पे combination के साथ है तो आपको दोनों साइट पे ही मिल रहा है आप उसे ऑनली इस तरीके से ही छोड सकते हो तो मतलब दिखने में अच्छा लगे उस तरीके से या फिर आप इसे पीछे टाइब कर सकते हो अगर आपको कुटा जड़ा सा लूज वगे रहा है तो आप इसे टाइ भी कर सकते हो अनारकली आपको अनारकली कुटा मिलने वाला है नीचे आते वे अच्छा खासा आपको फ्लेयर मिल जाएगा और नीचे इसके बॉर्डर पे भी आपको ठीक ठाक काफी बॉर्ड ठीक ठाक नहीं काफी अच्छा आपको यहाँ पे गोटा पटी वर्क मिलने वाला है बहुत ही सुन्दा लग रहा है पूरे ही आपको कुटे के नीचे साइड पे फ्रांट एंड बैंग दोनों साइड पे सेम इंबॉर्डरी रखा गया है इसके साथ गोटा पटी के साथ बहुत ही सुन्दा लग रहा है गोटा पटी उन्होंने सिल्वर इस्तेमाल किया है all over कुर्टे पर आपको same print मिल जाएगा front and back बहुत ही प्यारा color combination के साथ है green के साथ ये pink color बहुत ही सही लग रहा है साथ में डुपट्टा और मुझे इसके साथ इसका pant भी रिसी हुआ है pant का color भी same रखा गया जो कुर्टे का base color है the green color वही रखा गया है fabric cotton का इस्तिमाल किया गया है cotton थोड़ा साथ इन साइड पे है but काफी soft वाला उन्होंने cotton का इस्तिमाल किया है front आपको किछ तरीके से मिलेगा है back side पे आपको lastik provide करवाई जा रही है इसमें pocket वगेर उन्होंने नहीं दिया है basic सा pant रखा है उन्होंने और नीचे यहाँ पे भी उन्होंने गोटा पट्टी से इसकी highlighting करके रखी हुई है so pant भी काफी अच्छा है क्योंकि इसमें pant आपको visible ही नहीं होता है so वो एक issue नहीं है so वो जरा सा आपको दिखता है मुझे जरा सा ही visible है so अतना कुछ है नहीं इसके साथ bottom का इसके साथ डुपट्टा भी मिला है डुपट्टा भी वही base color का रखा गया है cotton बहुत ही बड़िया उन्होंने इस्तमाल किया super soft सा cotton है आपको बिल्कुल भी इससे carry करने में परेशानी नहीं आएगी चारो ही side पे इस तरीके से गोटा पट्टी के साथ उसकी detailing की गई या नीचे भी इसके border पे इस तरीके से गोटा पट्टी से उसकी detailing की गई है यहाँ पे आपको इस तरीके से fabric से बने वे tassels भी मिल जाएंगे तो बहुत ही प्यारा ये भी outfit है next outfit की तरफ चलते हैं next outfit आप सबको पता है मेरा फैबरेट ब्रैंड यास टबलू से है color बहुत ही सुन्दर है हर किसी को पसंद आने वाला color है black color बहुत ही प्यारा सा color है जिसके उपर आपको इस तरीके से silver print मिल जाएगा इस पे sparkles वाले silver prints है आपको हाथों में नहीं आ रहा है तो ये issue नहीं आएगा कि आपके हाथों में मैं आपको मसल के दिखाती हूँ ये बिल्कुल भी मेरे हाथ पे नहीं आ रहा है तो ये एक अच्छी चीज ऐसा नहीं है कि आप इसे पैनोगे और आप पूरे glittery हो जाओगे इसे वो वाला issue नहीं आने वाला है बहुत ही प्यारा है फैबरिक cotton का उन्होंने इस्तेमाल किया है और इस पे लीवा का tag भी आपको मिल जाएगा आप सब को पता होगा कि लीवा आपको फैबरिक की कोई भी किसी भी तरीकी का नहीं आपको इसे टीनी डाइनी से उन्होंने सीक्वेंस का इस्तेमाल किया है वो गोल्ड है और ठ्रेट सिल्वर है तो सिल्वर और गोल्ड का कॉंबिनेशन बहुत ही अमेजिंग लग रहा है आपको अलवर कुर्ते पे ये प्रेंट मिल जाएगा स्ट्रेट फिटेड कुर्ता है तो साइड से आपको एक स्लिट भी प्रवाइट करवाई जारी है जो कि अच्छा लगा मुझे इस तरीके का इसकी स्लिप्स पे भी आपको सेम वही प्रेंट में लेगा जो अलवर कुर्ते पे है यही वाला प्रेंट आपको फ्रेंट और बाक बर मिल जाएगा इसके स्लिप्स आपको 3-4 मिल जाएगी अच्छा है और इस स्लिप्स के हाईलाइटिंग पे उन्होंने गोल्डन कलर का एक लाइंट पूरा सीक्वेंस का रखा है जो की बहुत अच्छा लग रहा है तो इस बहुत हाईलाइटिंग के साथ आउट्फिट बहुत ही प्रिटी हो जाता है बात करते हैं उसके बैक की तो बैक आपको बिलकुल प्लेन मिल जाएगा जो की होता है सारे ही कुर्तों में बेसिक सा बैक भी है बट फैब्रिक काफी अच्छा काफी स्मार्ट सा आउट्फिट है प्राइवार में देख पा रहे हो यह मुझ पे कैसा लग रहा है नेक्स्ट आउट्फिट की तरफ चलते हैं बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली और काफी बढ़िया है यह कुर्ता कलर बहुत ही सुंदर है ब्लू है इस पे गोल्ड प्रिंट किया गया है फैब्रिक कॉटन है मतलब इस प्राइस रेंज में आपको इतना प्यारा आउट्फिट मिल जाएगा न बहुत ही अच्छा है यार बहुत ही बढ़िया इस फैब्रिक पे भी आपको आगें टेक्श्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् बैक साइड पे नहीं, बैक बिलकुल उन्हें प्लेन सा रखा हुआ है अगर हम बात करते हैं तो आपको प्लेन नेक लाइन मिल जाएगा गोल्ड कलर का यहाँ पे आपको इस तरीके से एक स्टिच आपको बॉडर भी यहाँ पे मिलेगा तो साइड से आपको इस तरीके का एक स्लेट भी मिल रहा है और यहाँ पे भी वो स्टिच बॉडर मिलने वाला है तो कि अच्छा लग रहा है आपको तीनों ही कॉनर स्पे इस तरीके से एक स्टिच बॉडर मिल जाएगा इसके साथ मुझे इसका बॉटम भी रिसीव आ है सेम प्रिंट से है उसी तरीके का कलर का इस्तमाल किया गया उस पे थोड़े से बड़े बूटों का इस्तमाल किया गया इस पे थोड़े से छोटे बूटों का इस्तमाल किया गया साब्रिक बहुत ही बढ़िया है cotton है अगेन बताऊं और दोनों ही side पे आपको band मिल जाएगा तो front और back का को issue ही नहीं है आपको जिधर से मन करें आप उधर से wear कर सकते हो इस पे pockets वगेरा उन्होंने provide नहीं करवाई है बिल्कुल basic सा है आपको thigh area पे भी आपको ठीक ठाक यहाँ पे space मिल जाएगी तो आपको tight वाली issue भी नहीं आएगा ठीक ठाक है और नीचे के अगर हम बात करते हैं तो नीचे भी आपको यहाँ पे stitch border मिल जाएगा जो कि again बहुत ही प्यारा लग रहा है So all over kurta बहुत ही अच्छा है बहुत ही प्यारा है Try on में आप देख पा रहे होगे मझे पे कैसा लग रहा है So बस यही था अज का मेरा haul I hope कि आपको मेरे videos पसंद आते हो और अगर आपको मेरे videos पसंद आते हो या मेरा content पसंद आता हो तो please मेरे channel को like, share and subscribe कर ले and thank you for watching my videos